हाई अब्रिवान इस इस शारुक सेफिया और वेलकम तो दी चैनल गुरुकुल भाय और स्वाल बच्चों हो कि आपको बैक टू बैक सारी जो वीडियो है क्लास 9 की आपके मिद्टरम एक्जाम से लेटिड वह आपको चैनल पर मिल रहे होगी और आज बच्चों मैं आपके लेक लास 9 जोग्रफी का चैप्टर नंबर सेकेंड फिजिकल फीचर ऑफ इंडिया से लेटिड मॉस्ट इंपॉर्टन कोशन आंसर लेके आए हूं तो देखिए जो लेसन के इंपॉर्टन कोशन आंसर है वह आपके फाइनल एक्जाम से लेटिड ही बनाय जा रहे है लेकि क्या है कि आपका जो सेप्टेंबर मन्त होता है वो मिट्रम का एक्जाम से लेटिड होता है तो ऐसे में डबल आपके लिए काफी फाइदा करेगा क्योंकि यह वो कोशन से जो हाइली रिकमेंडेट है कि जिनने आप किसी भी कंडिशन में छोड़ नहीं सकते हर एक एसस्ट सभी की जो पीडिएफ है वो टेलेगाम गुरुप में आपको मिल जाएगी तो वह भी आप जोइन करें लिंक सबका डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा तो चलिए अब बिना किसी देरे के साथ शुरू करते आज की इस वीडियो को कि शुरुआत करते बच्च अपने स्टार्टिंग वाले में जिसमें हम से लेटेड़ बात करेंगे क्योंकि आप जानते हो ट्वेंटी कोशन सापके स्टार्टिंग में एंसी क्यू ही आएंगे दन उसके बाद शॉर्टन लोंग कोशन कोशन नमबर फर्स्ट है फैक्ट ब यहां पर बताए जा रही हो अच्छे तरीके से आप याद रखिएगा ठीक है तो यहां पर अगर कुल्लू वैली और कांगरा के बारे में पूछा जा रहा है तो सभी को पता ही हिमाचल परदेश साइड में आपको मिल जाएगी ऑप्शन नमबर ए राइट है दूसरा है द बार जैस नेशनल पार्क भी है और यह फेमस है बारा सिंगा जैसे बाग हो गया ना उनके लिए ठीक है अगला कोशन है और लैंड मास बांड़ेट बाइट बाई सी ऑन थ्री साइड इस रैफर्ट टू एजगों से पानी से गिरा हुआ एक जगे लैंड से तो उसे हम किस नाम से जानते हैं उसे पैने सुला के नाम से जानते हैं अपने अच्छे से पढ़ भी रखा यह चैप्टर नंबर फर्स में भी इसका छोटा सा पार्ट दे रखा था फॉर्थ कोशन है कि जो मांटें रेंज होती है इस्टन पार्ड में इंडिया के वह फॉर्मिंग इट् साइड में यह नहीं कि पूर्वी साइड जंप बॉलते हैं तो इसे हम पुर्वांचल के नाम से रिप्रेजेंट करते हैं ठीक है पुर्वांचल ऑप्शन नंबर डी इस दी राइट अंसर विच टू हिल्स आर लोकेटिड इन दा सौथ इस्ट ऑफ इस्टन गार्ट तो व कोशन नंबर शिक्स ते है कि इन विच डिवीजन ऑफ हिमाले आदा फेमस मैली ऑफ कश्मीर कांगरा एंड कुलू तो अभी वैसे हमने स्टार्टिंग में पढ़ाता तो आपको इससे भी आइडिया लग चुका हो ऑप्शन नंबर सी जो है उसका राइट आंसर का हिमाचल हो जाता है जियोलोजिकल ही बात बूची जारे कि वीच फॉलविंग फीजियोग्राफिक डिवीजन ऑफ इंडिया सपोस्ट वी वन अफ दो मोस् टेबल लैंड ब्लोग तो वह बात हो रही है पैनसलोर के बारे में ही यह पैनसलोर प्लाइटू जो है इसी साइड में यान और साइस ऑप कॉंटिनेंट्स ओविस लिंग फॉर्मेशन ऑफ ओशन बेसिन यह बात भी बिल्कुल ठीक है इवैलेशन ऑफ प्रेजन लैंड फॉम एंड रिलीफ ऑफ इंडिया यह बात भी ठीक है जब सारी ठीक है तो हम इसमें क्या कर सकते हैं ऑप्शन नमबर डी के सा अराम से जा सकते हैं लास्ट कोशन हैं एंसी की उसलेटर जो के विच अफ दा फॉलिविंग इस पॉसिबल थियोरी की प्रेजेंट वाइड अर्च साइंटीस तो एक्स्पें दा फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएंगे ठीक हैं तो यह कुछ बेसिक्स लेकिन इंप जरू कवर की जगा नेक्स्ट हम बात करते हैं टू फ्री एंट फाइफ माक्स वाले कोशन के बारे में जिसे के शोट एंड लोंग दो नहीं वॉल्व है कोशन नमबर फरस्ट आता है इसके अंदर जो की है हमारा फाइंड आउट नेम्स ऑफ दा ग्लेशियर एंड पासिस इन ग्रेट हिमाले तो वैसे तो ग्लेशियर बड़े फेमस हैं इस साइड के लेकिन आपको कुछ पासिस पासिस को हम दर्रे कहते हैं उनको भी आपको पता होना जुरूरी अगर हम ग्लेशियर की बात करें जो ग्रेट हिमाले साइड में आपको मिलेगा तो एक सियाचीन ग इसी तरह है गॉडविड़ ग्लेशिया जो की जम्मु कश्मीर साइड ही है और गंगोत्री ग्लेशियर यह उत्रकंड ऌत्रक में और यimmunoth यह कुछ बेसिक नाम है इन पासिस के दर्रे के तो आप इन्हें अच्छे से याद रख सकते हो तो इसे कोशन एक ही है लेकिन कहीं पर आपको हिंट दिया जा रहा है तो आउटर रेंज की बात करें हिमाले की तो वो शीवालिक ही कही जाते है जिसके कुछ में फीचर यह है इसकी अगर हाइट की बात करें रेंज वाइस तो वह आपको 900 से 1100 मीटर्स के आसपास देखने को मिलेगी इसके अलावा यह जो कंपोज्ड है वो अन कंसॉलिडेटीड सेंडिमेंट्स के थू है जिसे एक तरीके से हमें देखने को मिलता ही है डाउन तो दून्स का नाम आपने सुना ही होगा अगर मैं एक नाम बोलू दहरा दून तो आपको पता चल जाएगा दून्स के बार में तो देखें जो लॉंगिट्यूटनल वैल्यू होती है जो आपको लेसर हिमाले साइड में देखने में तो यह दून्स है यानि कि जो छोटी स खादर के बार में बता दीजाएगा तो बेसिकली बांगर और खादर जो है वह एक तरीके से जो अलुवेल सोयल होती है जो काफी फर्टाइल माने जाती है उसी कई दो पार्ट है ठीक है तो अगर आम बाशना में समझाए खादर के बार में तो देखें खादर जो होता है वो एक तरीके से river के काफी close होता है यानि कि जो बारबर flood आती है अरिये के अंदर तो यह जो new type की soil होते है उसके अंदर involved हो जाता है तो इसलिए river के पास ही रहता है लेकिन जो बांगर है वो एक तरीके से आप कह सकते हैं old मलब की उचाई पर होता है हाइट पर होता है और यह जो ऑल्डर होता है जो पुराने मिट्टी होते है उसमें यह जम के रह जाता है और उचाई के करने हैं वहीं पर ही रहता है simply it is composed of older alluvia it is the largest part of the northern plane क्योंकि देखिये जो alluvial soil है मैं आपको पहले ही बता है था कि यह आपको northern the best fertile soil level land and good climate condition तो यह इसके कुछ reasons हैं आप ध्यान रख सकते हैं क्योंकि बड़ा famous question है अक्सर exam में पूछी ले जाता है name the coastal strip of penizzular plateau lying along the Arabian sea describe any four feature of its तो अगर हम coastal strip की बात करें अरेबियन sea की साइड में तो आपको हमें western coastal strip ही देखने को मिलेगी अगर इसके features की बात करें तो सबसे पहले इक लाइस between the western and Arabian तो हमारा जो यह वाला area इस साइड वाला तो यहाँ पर हमारा western आ जाता है यह eastern घाट हो जाता है और Arabian sea भी यहाँ पर ही three-sided water से और one-sided land से होती है तो अगर मैं वी शेप बनाता हूं इंडिया के नीचे वाले साइड की तो यहाँ पर देखो central stretch की बात करें इसके अंदर आपको यह सारी चीज़े देखने को मिलेगी तो central stretch के अंदर coastal strip जो है वह कंणर अर्थ जो tectonic plates होती है एक तरीके से उनकी मुमेंट के बारे में पूछे जा रहा है तो पहली जो boundary होती है वह होते है coverage boundary तो इसमें क्या होता है कि जब कुछ प्लेट towards each other they form a convergent boundary एक दूसरे के साथ आती है तो इट में आलसो भी है इनकी coming together यह कभी कवर ही होता है दे में either collide and crumble यानि एक दूसरे साथ टकरा भी चाहते है और में slide under the other एक दूसरे के नीचे साइड भी आयती है तो इसे हम ट्रांस्वर बाउंटरी के नाम से जानते है तो coverage divergent और साथी साथ ट्रांस्वर तीनों के बार में अलग सही पूछे जा सकता है वहने एक सिंपली इसके टाइप के बार में पूछ ले जाता है classify करना है आपको हिमाले ओंदा basis of region from west to east तो सबसे वहला अगर हम बात करें तो सबसे पहले आता है पंजाब हिमाले तो इसका जो पार्ट है वो लाइक करता है between the river कौन सी इंडस और सतलुच जो की आपको जम्मौन कश्मी साइड में आपको मिल जाएगी है ना it is also known as the Kashmir and the Himachal Himalayas को महों Himalayas की बात करें तो इसका जो पार्ट है वो सतलुच और काली rivers के आसपस मिलेगा और वहीं नेपाल की अगर बात करें नेपाल Himalayas की तो इसका जो पार्ट है वो आपको काली ओ तीसता river के आसपस मिल जाएगा अगला आता है कि why is the black soil area in the penicillular part called deck and trap तो क्यों कहा जाता है black soil area को penicillular part deck and trap के नाम से तो देखा जाए तो यह जो ब्लैक soil है penicillular plateau की वो एक volcanic origin की वज़े से बनी है जो कि आपने पढ़ा होगा types of rocks के अंदर जिसमें three types के आते हैं तो जो पहली वाली जो rocks होते हैं उसे ignatious rocks कहते है यह इसे primary rocks के नाम से भी जान दियते तो इसके formation में इसका important role काफी मनायता है actually these rocks have dended over time क्योंकि यह समय के साथ नस् black soil तो black soil के formation में जैसे भी हमने बात करी थी काफी important role play करती है due to continuous flow of lava जब lava का flow continuous तरीके से होता है और extensive level पे lava plateau की साइड आता है तो इसी लिए इसे एक deck and track के नाम से जानते हैं हाव वर्द अन्दमान और निकोबार आइलेंड फॉर्मेट तो अन्दमान निकोबार आइलेंड जो है आप जानते हैं इंडिया की union territory का इसको status मिला हुआ है तो ऐसा बिलीव किया जाता है कि यह जो आइलेंड थे वो एक तरीके से elevated portion of the submarine mountain in the Bay of Bengal तो बेव बेंगल की होता है तो उस जगह पर यहां पर elevated थे और ऐसा बोला है था कि दे आर लोकेटिट ओन दा सब्मर्ज यहां फे संब्रीन हील रेंज एंड और प्रोबैबली फॉर्म बाइद वोल्कैनि रप्शन यानि कि वो तह जो आलम की विस्वोट होने की वेश से आईलेंड बने हैं सम वोल्कैनिंग मौंटेन वहां पर अभी भी स्टिल एक्टिव हैं और लार्ज इन साइज और काफी बड़े भी मैंने थे हैं और यहां पर आपको अच्छे कासे जो होते हैं पेट पोदे जीव जन्तू अच्छे कासे बायो डावर्सिटी फ्लोरान फोना की हमें देखने को मिल जाती हैं अगला कोशन आता है कि describe the island of India give a brief description of two island of India तो अगर हम देखे जए तो हमारे देश के अंदर islands की कमी नहीं है लेकिन हम main islands की बात करें तो लक्षदीप है अनमा निकोबर आइलेंड है तो इंडिया is the union territory of the लक्षदीप in Arabian Sea क्योंकि जो लक्षदीप है वो Arabian Sea की साइड आती है एंड अनमा निकोबर जो कि Bay of Bengal साइड में आती है यानि कि इंडिया के साउथ वेस्ट में Arabian Sea आता है और इंडिया के साउथ ईस्ट की साइड में आपको Bay of Bengal देखना को मिलता है तो जो इस्ट साइड है वहाँ पे दा अनमा निकोबर है और जो वैस्ट जो लाइन होता है उसकी वैसे यह पूरा लक्षिदीब बनाओ है और यहां पर पीटी आइलेंड भी है जहां पर बर्ट सेंशुरी हमें देखने को मिलती है जैसे की जो फ्लोरा फोन होता है उनकी अच्छी यहां पर हमें देखने को मिल जाती है तोटल लाइड एरिया के किलोमेटर में है और वहीं अगर बात करें सुनामी की वैसे 2004 में ही एक तरीके से संक हो गया था मलब ढूब सा गया था अगर हम इसी अन्दमान निकोबा साइड के बात करें तो इसका टोटल लाइड एरिया है इस चैन वह है 8249 स्कूर किलोमेटर के अंदर क्लासिफाई कर अगर हम Northern Plains की बात करें तो तीन टाइम से मिलेंगे चो से पहले पंजाब प्लेंस की बात करें तो यह मैदानों की बारे में बात हो रहे है ठीक है यह एक तरीके से फॉर्म्ड हुआता है रिवर कौन-कौन सी एक इंडस थी और उसकी कुछ सायक नदिया जिसे हम ट्रिबि भी आयता है दिल्ली से ही जुडवा हरियाना यूपी ब्यार और कुछ पाज जारकन का और वेस्ट बेंगोल का आ जाता है ब्रह्मा पुत्तर की बात करें तो इस्ट एंसाइड में चले आता है तो इस्ट ऑफ गंगा प्लेंस लाई दा ब्रह्मा पुत्तर प्लेंस देख काफी ज्यादा फर्टाइल मने ते क्रिशी के लिए काफी सुटेबल होती है है ना तो यह थे बच्चों हमारे फिजिकल फीचर ऑफ इंडिया से लेटेड मौस इंपोर्टन कोशन आसा है ज्यादा नहीं है इस लेसन के अंदर क्योंकि देखिए आपको इन्हीं चीजों से लेटिड मिलेगा और एक्जाम के अंदर कोशन भी काफी लिमिटिड आते है इस लेसन से लेकिन स्पैसिफिक तरीके ज़र पूछे जाते है तो जो जो इंपोर्टन कोशन थे वो मैंने आपके लिए इन जो टू टू ट्री और फाइब मार्क्स थे उनमें रख दिया हो कि आप डाउनलोड कर सको और अपनी सेल स्टेडी कर सको और प्लीज चैनल को सस्क्राइब करके जरू जाना बाकिया मिलेंगे अपने नए चेप्टर के तब तक के लिए सभी बच्चे खुश रहे पढ़ते रहे और ऐसे ही आगी बढ़ते रहे